आपने लोहे के ब्रिज के बारे में सुनाओ, आपने एक कॉंक्रीट के ब्रिज के बारे में सुनाओ, पर क्या आपने रूट्स से बने ब्रिज के बारे में सुना है? मैं भारत के सफर में आप पहुचा हूँ मेगाले के नॉन ग्रांट फिलिज में जहां एक अनोका ब्रिज है फोटो में तो ये देखने में अच्छा लग रहा है पर यहां जाने के लिए तीन हजार सीडियां उतरनी और चड़नी बढ़ेंगी ये मुझे मालूम नहीं था ट्रेक तो शुरू कर दिया था अब पीछे नहीं आठ सकते एक हजार सीडियां उतरने के बार पैर काम रहें जैसे तैसे हिम्मत करके रेंगते रेंगते आखिरकार पहुँच गया रूट ब्रिज के पास बहुत ही सुन्दर है यार ये तो लेकिन जैसा फोटो में दिखता है वैसा तो नहीं है तो लोगों से पूछने पर पता चला वो ब्रिज तो अभी आगे है अभी आधा रास्ता ही आया है हे राम और चलना है अभी पाइनली कई पुल पार करने के बाद जंगलों से निकलते हुए मैं पहुँच जाता हूँ डबल डेकर रूट ब्रिज कितना सुन्दर है यारी है इसके लिए इतनी मेहनत वर्थ है मैं बस इसे निहारते बैढ गया यकीन नहीं हो रहा था कि पाँच महीने पहले जब मैं घड से निकला था तो प्रकृती की बनाई ऐसी बहतरीं चीजों को भी देखता हूँ सच में मेगाले अदबुत है यहाँ थोड़ी देर बैठने के बाद समय है वापस जाने का लेकिन हिम्मत नहीं बची है सोचा थोड़ा कुछ खा लिया जाए तो एक दुकान से पहाडों का बेस्ट फूड मैगी खा ही रहा था कि बहुत से लोगों से मिलना हो गया कोई गुवाटी से, कोई दिल्ली से, तो कोई पंजाब से जब इन सब को पता चला कि मैं इंडिया ट्रिप कर रहा हूं तो मेरे एक्स्विडेंसिस के बारे हैं पूछने लगे बहुत मज़ा आया सबसे बात करती मैगी खतम हो चुकी थी पर बाते नहीं लेकिन वापस भी तो पहुँचना है तो सबसे अलविदा लेकर निकल पड़ा जैसे जैसे आगे पढ़ रहा था हालत खराब हो रही थी पता नहीं अंधेरा होने से पहले पहुच पाऊंगा या नहीं गलती से गलत रास्ता पकड़े दीरे दीरे लोग दिखना बंद हो गया मुझे ऐसास हुआ कि मैं भटक गया थकान और अंधेरा दोनों बढ़ते जा रहे है तभी अचानक फ्रेंकी मिला जो पास ही के गाऊं में रहने वाला था फ्रेंकी ने कहा यहां का रस्ता ऐसा ही है आप फिर खो जाओगे चलिए मैं आपको सही रास्ता दिखाता हूँ डरते हुए मैं उसके पीछे पीछे चल दिया आखिरकार सही रस्ते पर पहुंच तो गया लेकिन मेरा होमस्टे अभी भी एक किलो मीटर दूर था लगातार एक घंटे चलने के बार मैं अपने होमस्टे पहुंचा तो कहीं जाकर जान में जान में अब एक थैंक्स टू फ्रेंक की भाई अगर आप भी मेगाले की यात्रा पर आएं तो साफधान रहें और किसी इस्थानिये की मदद लेने से ना हिचके चाएं